आज हम बनाएंगे स्वाद और सेहत से भरपूर बहुत ही टेस्टी लोकी के पराठे सुबह सुबह नाच्ते में यह पराठे बनाएंगे तो यह आपको टेस्टी भी बहुत लगेंगे और साथ ही healthy भी होते हैं नमस्ते दोस्तों स्वागत है आपका श्यामर सोई में तो चली शुरू करते हैं बनाना लोकी के पराठे बनाने के लिए मैंने यहां 400 ग्राम के करीब लोकी ली है इसे हम दो टुकडों में काट लेंगे हमने इसे पहले ही धो लिया था ये देखिए इन लोकी में बिल्कुल पूरी बीज नहीं है इस तरह की लोकी इस्तेमाल करेंगे तो बहुत बढ़िया पराठे बनेंगे लोकी को हमने चील लिया है और हम इसे अब कद्दू कस कर लेते हैं हम पूरी लोकी को कद्दू कस करेंगे क्योंकि बीज नहीं है अगर बीज वाली लोकी हो तो आप बीच कब आटा मिला देती हूं फिर हमें जरुवत लगी तो हम इसमें और आटा मिला देंगे अब हम इसमें मसाले मिलाएंगे मसालों में मैंने लिया है आधा चोटा चम्मच हल्दी पाउडर एक चोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर एक चोटा चम्मच धनिया पाउडर एक च एक इंच अद्रक का टुकडा लिया है, इसे हम कद्दू कस करके डाल देंगे, एक छोटा चम्मच हमने भुनी हुई कसूरी मेथी ली है, जिसे हातों से क्रश करके डाल दीजिए, अब हमने यहाँ पर धनिया पत्ती ली है, बारिक कटी हुई, और अब हम इसमें लगबग 3- छोटा चम्मच नमक डालेंगे, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, और आधा छोटा चम्मच आम चूर का पावडर, हमने वही मसाले इस्तेमाल की हैं, जो नौरमली हम घरों में इस्तेमाल करते हैं, सबी चीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे अभी ये मिक्षर मुझे गीला लग रहा है तो हम इसमें बचा हुआ आधा कप गेहूं का आटा और डाल देते हैं साथ ही मैं यहाँ एक टेबल स्पून तेल भी डाल देती हूँ इससे हमारे पराठे सॉफ्ट बनेंगे आपको आटा इससे थोड़ा सा कम या ज्यादा लग सकता है यह आपकी लोकी कितना पानी या मोश्चर रिलीज करती है उस पर डिपैंड रहेगा अब हम इसका आटा लगा लेते हैं आटा लगाने के लिए हमें एक बूंद पानी का भी इस्तेमाल नहीं करना है इस बात का ध्यान रखिएगा अब हम इस पर एक चम्मच तेल लगा लेते हैं और इसे अच्छे से गूंथ लेंगे आटा हमारा लगकर तयार है हम इसे 10-15 मिनिट रेष्ट के लिए रखेंगे तो मैं इसे रेष्ट के लिए फ्रीज में रखूंगी ताकि आटा बहुत ज़्यादा लूज ना हो जाए 10-15 मिनिट हमने इसे फ्रीज में रखा और अब हम इसके पराठे बनाना शुरू करते हैं तो मैंने एक लोई ले ली है इसे सुखे आटे में लपेट लेंगे और इसे हम पहले थोड़ा बेलेंगे और उसके बाद हम बीच में घी या तेल लगा लेंगे और मैं ये पराठे गोल ही बना रही हूँ आप चाहें तो ट्रेंगल शेप में या चौकोर कैसे भी बना सकते हो और बस अब हम इसे बेल लेंगे फिर से ये हमारा एक पराठा तयार है और देखी मैंने बहुत पतला नहीं बेला है अब हम गरम तवे पर थोड़ा सा घी डालेंगे और गैस का फ्लेम मेडियम टू हाई करके हम इस पराठे को जैसे बाकी पराठे सेकते हैं वैसे ही सेक लेंगे तो अब हम दोनों साइड से घी, तेल या बटर कुछ भी लगाते हुए इसे सेक लेंगे ये पराठे दही और खटे आम के अचार के साथ बहुत ही टेस्टी लगते हैं आप चाहें तो इन पराठो की छोटी छोटी पूरियां बना कर उन्हें डीप फ्राइ भी कर सकते हो वो भी बहुत ही टेस्टी लगती है तो ये देखे हमारा एक पराठा तयार हो चुका है आपको देखने से ही लग रहा होगा कि ये बहुत ही टेस्टी बनकर तयार हुआ है इसी तरह से हम सारे पराठे बना कर तयार कर लेंगे और जितना मैंने मिक्षर बताया है उसमें आपके 9 से 10 पराठे बन जाएंगे तो फ्रेंड्स ये स्वाद और सेहत से भरपूर पराठे आप भी बनाएए रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेर कर दीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके